Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे cancer डिसीज़ के बारे में। तो इसके जो CAUSES है उसको हम स्टडी करेंगे कि जो cancer होने के हम कहते हैं कि कारण, फिर उसके SYMPTOMS मतलब कि उसके लक्षण, और किस तरह से हम MEDICINES वगैरह को यूज़ करके उसको ट्रीट करते हैं, कौन से अलग अलग ऑप्शंस होते हैं कि जब किसी को cancer होता है तो किस तरह से उसका इलाज होता है, कौन से अलग अलग रेमेडीज़ होते हैं कि जिससे cancer की जो है वो हम TREATMENT करते हैं। तो ये सभी को जानेंगे ये वीडियो लेक्चर में। फिर cancer के लिए जो दूसरा एक टर्म यूज़ होता है दैट इज़ NEOPLASM के cancer को NEOPLASM भी कहा जाता है। तो ये सब आपको अच्छे से स्टडी करना है ये वीडियो लेक्चर में। तो शुरू करते हैं लेक्चर के अंदर। Expert lecture by Amar sir. Thank you for being one lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series, video lecture on F PHARMAROCKS. तो सीखते हैं cancer के बारे में अब डिटेल में। तो सबसे पहले आप ध्यान रखिए उसके डेफिनेशन के बारे में कि जो यहाँ पे ही उसका मेन कॉन्सेप्ट है ये लाइन के अंदर कि cancer is a term use for the disease in which abnormal cells divide without the control. मतलब कि क्या होता है कि सेल की यहाँ पे कंडीशन देखिए क्या लिखा है, तो मैं यहाँ पे क्लासीफाई कर लेता हूँ आपके लिए कि एक साइड है हमारा ये नॉर्मल सेल और दूसरी साइड है ये एबनॉर्मल सेल। तो एबनॉर्मल सेल जो है वो क्या करता है, उसकी जो ग्रोथ होती है कैसी होती है, without any control, without control कि उसकी जो ग्रोथ है उसके ऊपर कोई कंट्रोल नहीं रहा। जबकि नॉर्मल सेल की जो ग्रोथ होती है उसके ऊपर होता है कंट्रोल, कि ग्रोथ तो होती है बट विथ प्रॉपर कंट्रोल, के प्रॉपर कंट्रोल के साथ ही उसकी ग्रोथ होती है। तो ये है हमारा नॉर्मल सेल की जो हेल्दी पर्सन के अंदर होते हैं। और जब वो सेल एबनॉर्मल होता है तो एबनॉर्मल क्यों होता है, तो अलग-अलग जो cancer होने के जो अलग-अलग कारण होते हैं, cancer के जो CAUSES होते हैं, ये CAUSES क्या करते हैं, नॉर्मल सेल को एबनॉर्मल सेल के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं। कि जो हम आगे डिटेल में सीखने ही वाले हैं कि कौन से CAUSES है कि जिसके कारण कोई नॉर्मल सेल एबनॉर्मल सेल में कन्वर्ट होता है। तो जब हमारा सेल नॉर्मल होता है तो अलग-अलग जो ग्रोथ फैक्टर्स होते हैं उनके कारण उसकी जो ग्रोथ है वो प्रॉपर कंट्रोल में होती है कि जब चाहिए तब उसकी ग्रोथ होती है और जब ज़रूरत नहीं है तो वो ग्रोथ जो है वो इनहिबिट भी होती है। बट जब वो एबनॉर्मल सेल के अंदर कन्वर्ट हो जाता है तो उसको जो कंट्रोल करने वाले जो पैरामीटर्स होते हैं वो अब जो है वो प्रॉपर उनका फंक्शन नहीं रहता, जिसके कारण वो सेल है वो बिना किसी कंट्रोल पे कंट्रोल कंटिन्यूसली अपनी ग्रो करता रहेगा। और साथ में क्या करेगा कि एक जो सेल एबनॉर्मल हुआ है तो उसके आसपास के दूसरे जो सेल है उनको भी इन्फेक्टेड करेगा। कि सबसे पहले समझो कि ये एक सेंटर में एक सेल है या फिर कोई टिश्यू है वो इन्फेक्टेड हुई है, तो वो उसके आसपास रही है दूसरी जो tissues होंगी उनको भी डैमेज करना स्टार्ट करेगा। तो जिसके कारण क्या होगा कि ये एक तो डैमेज था, उसके कारण आसपास के दूसरे भी डैमेज हुए और ये सिलसिला आगे चलता ही रहेगा और फिर इस तरह से ये कैंसरस ट्यूमर जो है वो डेवलप हो जाता है, कि जिसको हम कहते हैं कैंसरस ट्यूमर, कि एक ट्यूमर बन जाता है और ये जो ट्यूमर है वो फिर हम कहते हैं कैंसरस ट्यूमर की जिसके अंदर एबनॉर्मल सेल है कि जो रिस्पॉन्सिबल है फॉर the cancer. तो ये है main concept behind the cancer. अब क्या होता है कि ये जो सेल अब नॉर्मल सेल एबनॉर्मल हो गए, तो ये एबनॉर्मल सेल की तो ग्रोथ तो हो रही है बिना किसी कंट्रोल के, साथ ही साथ वो आसपास के दूसरे tissues को भी डैमेज कर रहे हैं। और एक और चीज़ ये होगी कि जब ये सेल स्प्रेड होना स्टार्ट करेंगे और स्प्रेड होने के लिए वो सहारा लेंगे हमारे ब्लड का और साथों साथ लिम्फेटिक सिस्टम का, कि जो ब्लड और लिम्फेटिक सिस्टम के थ्रू ये बॉडी के दूसरे अलग-अलग पार्ट्स की ओर भी पहुंचेंगे कि वो एरिया जो हेल्दी है। तो अब क्या करेगा कि ये जो ट्यूमर है उसके अंदर रहे जो कैंसरस सेल है, उसके अंदर रहे कैंसरस सेल, वो स्टार्ट कर देंगे अपनी ट्रैवलिंग, और वो ट्रैवलिंग करेंगे और उनके लिए करियर का जो काम करेगा, करियर का, that is blood और लिम्फ। ब्लड और लिम्फ के थ्रू सभी जगह पे ये कैंसरस सेल फैलते जाएंगे और दूसरे जो हेल्दी सेल है उनको कैंसरस सेल में कन्वर्ट करते जाएंगे और धीरे-धीरे cancer जो है वो फैलता जाता है। तो cancer के लिए जो दूसरा टर्म यूज होता है that is neoplasm, के cancer को हम NEOPLASM भी कहते हैं। तो इस तरह से देखिए कि ये वाली जो जगह है तो यहाँ पे ये हमारा नॉर्मल सेल था। अब ये नॉर्मल सेल अलग अलग जो cancer के जो CAUSES हैं, ये CAUSES के कारण कि जो cancer होने के लिए रिस्पॉन्सिबल जो रीजन्स है, CAUSES जो हम कहते हैं, उसके कारण वो सेल cancer सेल में कन्वर्ट होता है। तो नॉर्मल जैसे सेल की जो डिवीज़न होती है कि ये वन सेल, एक में से ये दो सेल बने, दो में से यहाँ पे चार, तो इस तरह से फिर चार में से यहाँ पे हम आठ सेल देख रहे हैं और फिर इसी तरह से कंटिन्यूसली उसकी ग्रो होके अपना डेवलप कर देते हैं ट्यूमर। कि देखिए यहाँ पे डबलिंग हो रहा है, तो एक में से दो हो गए, दो में से चार और चार में से आठ, और फिर यही सिलसिला आगे चलता जाएगा कि जैसे मैंने मैथमेटिकली हम देखते हैं कि मैथमेटिकली हम लिखते हैं कि cell plus cell plus cell ऐसे हम लिखे plus dash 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 n times. तो ये जो मैथमेटिक्स की जो हम फॉर्मूलाज लिखते थे सेल ऐसा ही है कि सेल वन फिर सेकंड सेल थर्ड सेल ऐसे एन टाइम्स उनकी ग्रोथ होती जाएगी, बिकॉज यहाँ पे कोई कंट्रोल नहीं रहा उनके ऊपर, बिकॉज ये जो सेल है वो cancer सेल के अंदर कन्वर्ट हो चुका है, उसके ऊपर अब कोई कंट्रोल नहीं है, और जब कंट्रोल नहीं है तो वो अपनी ग्रोथ जो है वो कंटिन्यूसली करते जाएंगे और साथ में उसके आसपास रहे दूसरे हेल्दी सेल्स को भी डैमेज करते जाएंगे। तो उसके कारण आगे जाके वही जगह पे एक ट्यूमर डेवलप हो जाता है कि जो हमने ये ये वाले डायग्राम में देखा किस तरह से ये एक ही जगह पे रिपीटेटिव एक ही सेल के जो ग्रोथ होती जाती है उसके कारण वहाँ पे ये ट्यूमर डेवलप हो जाता है। तो cancer होने के लिए जो रिस्पॉन्सिबल जो जो CAUSES जो हम कहें तो दैट आर कार्सिनोजन. कार्सिनोजन मतलब कि ऐसे मेडिएटर्स कि जिसके कारण किसी को cancer होता है, कि कोई वो सब्सटेंस हो सकता है, कोई radionuclide हो सकता है, radiation हो सकता है, कि जो प्रमोट करते हैं carcinogenesis. Carcinogenesis मतलब कि कोई नॉर्मल सेल है हमारे पास और ये नॉर्मल सेल cancer सेल में कन्वर्ट होता है। तो ये जो प्रोसेस है उसको हम मेडिकल टर्म्स के अंदर कहते हैं carcinogenesis. तो carcinogenesis जो प्रोसेस होती है वो करवाने में जो मेडिएटर्स का काम करते हैं, जो प्रमोटर्स का काम करते हैं, दैट आर द कार्सिनोजेंस. तो कार्सिनोजेंस के आगे हम एग्जाम्पल देखेंगे तो उससे पहले ये समझिए नीचे वाला पॉइंट कि this may due to the ability to damage the genome और to disruption of cellular metabolic process. कि जो कोई भी सेल है तो कोई भी सेल का जो genome होता है वो यहाँ पे डैमेज होता है, या फिर उसके अंदर जो मेटाबॉलिक प्रोसेसेस होती है वो कम्प्लीटली डैमेज हो जाना और जिसके कारण जो कंट्रोल होता है वो चला जाता है। जैसे कि यहाँ पे एक एग्जांपल दिया है यूवी अल्ट्रावायोलेट रेस, फिर कोई स्मोकिंग करता है वो, फिर यहाँ पे अल्कोहल का एक सिंबल दिया हुआ है, फिर व्हीकल और उसके पीछे से निकलने वाला जो हम कहे तो जो धुआँ निकलता है तो वो भी एक आगे जाके करते हैं पॉल्यूशन, तो वो एक फैक्टर है। यहाँ पे ये आइकॉन के अकॉर्डिंग टू केमिकल्स दिखाए हैं, रेडिएशंस दिखाए हैं, एक्सरेज का दिखाया हुआ है। तो ये सब बनते हैं अलग-अलग रीजंस। जैसे कि यहाँ पे ये डायग्राम के अकॉर्डिंग टू देखें तो CAUSES ऑफ CANCER, तो radiation जैसे कि एक्सरे, कि अगर कोई पर्सन बहुत ज़्यादा एक्सेसिव एक्सरेज लेता है तो उसके कारण क्या होता है कि आपके जो बॉडी के जो सेल्स होते हैं वो सेल के अंदर हो जाता है म्यूटेशन। तो म्यूटेशन का मतलब होता है कि change in DNA sequence, change in DNA sequence. तो डीएनए का जो सीक्वेंस होता है जब आपके अंदर चेंज होता है तो वो जो नॉर्मल सेल है वो अपनी जो एबिलिटीज़ है वो कुछ उसकी चेंज हो जाती है और उसके कारण वो, अ, म्यूटेशन के कारण भी वो आगे जाके CANCER सेल के अंदर कन्वर्ट हो सकता है। तो वो एक रीज़न बनता है। और radiation के radiation के कारण जो हेल्दी सेल्स है, नॉर्मल सेल, वो कैंसरस सेल में कन्वर्ट हो सकते हैं। फिर एजिंग, कि पर्सन की एज भी उसके ऊपर एक रीज़न है। फिर पॉल्यूशन, कि जो पॉल्यूशन के अंदर जो बहुत ही जो अलग-अलग हार्मफुल गैसेस होते हैं और वो से गैसेस के आप कंटिन्यूसली कांटेक्ट में आते हैं, ऐसे जो गैसेस वाली जो एयर है वो, वो आप ब्रीथिंग में लेते हैं तो ऐसी एयर भी आगे जाके रीज़न बनती है CANCER होने के लिए। एनवायरमेंटल पॉल्यूशन और उसके अंदर रहा रेडॉन गैस, वो भी है। फिर डिसीज जैसे कि सीओपीडी, अगर सीओपीडी को ट्रीट ना किया जाए तो आगे जाके वो, अ, कैंसरस, अ, सेल में कन्वर्ट हो सकता है। जीनेटिक्स भी होता है कई बार कि फैमिली हिस्ट्री, ऑक्यूपेशंस, एस्बेस्टोस की जैसे सिलिकेट से टोबैको स्मोकिंग, फिर स्मोक की जो सेकंड हैंड भी कह सकते हैं कि कोई आपके आसपास कोई स्मोकिंग कर रहा है और वो जो स्मोक है वो समझो कि आपके लंग्स के अंदर जाता है तो वो सेकंडरी स्मोकिंग के कारण भी ये जो है वो cancer हो सकता है। तो ये सब है उसके CAUSES, रीजंस हम कहते हैं। एपिडेमियोलॉजी हम देखें तो वर्ल्ड वाइड जो मोर्टेलिटी रेट है, तो जो डेथ हम कहें तो एटलीस्ट हर साल ऑन एन एवरेज 85 लाख जितनी डेथ होती है हर साल ड्यू टू द cancer की। जो हम कहें मिलियंस के अंदर देखें तो 8.5 मिलियन उसको हम लाख के अंदर कन्वर्ट करें तो एटलीस्ट 85 लाख जितने लोग को की डेथ होती है ड्यू टू द cancer. उसके अंदर हम देखें स्पेशली तो जो लंग cancer के 1.69 मिलियंस जितनी डेथ होती है सबसे ज़्यादा लंग cancer के कारण, फिर लीवर का cancer, फिर कोलोरेक्टल, स्टमक की जो हम गैस्ट्रिक cancer कहते हैं, ब्रेस्ट cancer और दूसरे सब अलग अलग टाइप के कैंसर्स। तो ये है एपिडेमियोलॉजी। cancer के अलग अलग टाइप हम देखें तो ब्रेस्ट cancer है, स्किन का भी cancer होता है, लंग्स cancer होते हैं, कॉलोन cancer होता है कि जो हमारे इंटेस्टाइन्स के रिलेटेड है, प्रोस्टेट cancer होता है, सर्विकल लिम्फोमा है, स्टमक cancer. तो ये अलग अलग टाइप के cancer. तो यहाँ पे देखिए ये वाले जो सेल है ये नॉर्मल सेल है, ये साइड पे ये जो पिंक कलर जैसा देख रहे हैं ये भी नॉर्मल सेल है, और जो सेंटर में है ये है TUMOR CELL. तो ये क्या होगा कि ये जो TUMOR CELL है वो आसपास के जो दूसरे सेल है उनको भी क्या करेंगे, आगे जाके डैमेज करेंगे कि ये नॉर्मल सेल और ये cancer सेल जो है वो अपनी ग्रोथ कर रही थी। दोनों साइड आप नॉर्मल सेल देख रहे हैं और सेंटर में TUMOR सेल्स के जो अपनी ग्रोथ कर रहे हैं और आगे जाके वहाँ पे एक ट्यूमर डेवलप हो जाएगा। तो cancer के हम टाइप्स देखें बेस्ड ऑन द ओरिजिन तो कार्सिनोमा होता है, फिर सार्कोमा, ल्यूकोमिया एक ऑप्शन है, लिम्फोमा हम कहते हैं, myeloma, blastoma, germ cell cancer and central nervous system के cancer. तो देखिए जो लैरिंग्स का जो पोर्शन है यहाँ पे भी cancer डेवलप होता है।
मेलानोमा भी उसका एक टाइप है। लंग्स भी अफेक्ट होते हैं कैंसर के कारण कि जिसको हम कहते हैं लंग कैंसर कहते हैं। स्टमक की जो इनर लाइनिंग्स होती है वहाँ पे ट्यूमर डेवलप होता है, that is a stomach cancer. Bones के अंदर यहाँ पे कैंसर सेल्स डेवलप होते हैं, बोन कैंसर। फिर जो हमारे जर्म सेल्स है, मतलब कि जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है, और उसमें भी ओवेरियन कैंसर हो सकता है, प्रोस्टेट कैंसर हो सकता है, ब्रेन के अंदर भी कैंसर हो सकता है, and also about the breast. तो ये अलग अलग टाइप के कैंसर्स जो है वो डेवलप होते हैं। तो कैंसर के अंदर जो ट्यूमर्स होते हैं वो दो टाइप के ट्यूमर होते हैं। एक होता है बिनाइन ट्यूमर, एक जो ट्यूमर है वो है बिनाइन, और सेकंड जो हम कहते हैं दैट इज मैलिग्नेंट ट्यूमर। तो दोनों में डिफरेंस क्या है, what is the difference between this two? तो जो बिनाइन ट्यूमर है वो स्मॉल होता है, जबकि मैलिग्नेंट ट्यूमर काफ़ी लार्ज होता है। बिनाइन ट्यूमर की जो ग्रोथ है वो काफ़ी स्लो होती है, जबकि मैलिग्नेंट ट्यूमर की ग्रोथ फास्ट होती है। फिर नॉन इन्वेसिव, मतलब कि ये जो है बिनाइन ट्यूमर वो एक ही जगह पे रहता है, उसके आसपास के दूसरे सेल को इन्फेक्ट नहीं करता, जबकि मैलिग्नेंट ट्यूमर से उसके आसपास के दूसरे जो सेल है उनको इन्वेसिव करता है, उनको भी अपना जो डैमेज है वो पास करता है, कि एक सेल अपना डैमेज उसके पास वाले दूसरे सेल में भी भेजता है, उसको हम कहते हैं इन्वेसिव, मतलब कि चेप लगना, कि मोड ऑफ ट्रांसमिशन, कि एक सेल से दूसरे सेल तक भी ये जो डैमेज फैलता है सेल के अंदर, तो वो बन जाता है ये मैलिग्नेंट ट्यूमर। जबकि बिनाइन ट्यूमर के अंदर ऐसा नहीं होता, बिकॉज उसके आसपास ये कनेक्टिव टिश्यू का एक लेयर होता है। यहाँ पे देखिए ये जो है वो कनेक्ट, ये पूरा एक देख सकते हैं एनवेलप जैसा है, जबकि यहाँ पे ऐसा कोई एनवेलप आपको देखने को नहीं मिलता, जिसके कारण क्या होता है इसकी जो ग्रोथ है वो काफ़ी होती है फास्ट, जबकि इसकी जो ग्रोथ है वो होती है स्लो ग्रोथ होती है। वेल डिफ्रेंशिएटेड, जबकि ये पुअरली डिफ्रेंशिएटेड है। Stay localize, stay where they are, मतलब कि जिस जगह पे हुआ, कि लाइक समझो कि किसी को ये जो बिनाइन ट्यूमर है वो डेवलप हुआ है लेग्स के पोर्शन में, तो वो वहाँ पे ही रहेगा वो ट्यूमर, जबकि ये जो है वो फैलता जाएगा, infiltrate, invade and destroy the surrounding tissue, क्योंकि एक जगह पे जो डेवलप होता है तो बॉडी को अदर पार्ट्स को भी वो धीरे धीरे डैमेज करता जाएगा, जबकि कांट इन्वेड और मेटास्टेसाइज, कि एक जगह से दूसरी जगह पे वो नहीं फैलता।
तो मोड ऑफ ट्रांसमिशन हम कहें कि जो हम कहें कि ये जो सेल एक सेल दूसरे सेल को जो संक्रमित करता है, इन्फेक्टेड करता है, वो जो है वो यहाँ पे नहीं होता, जबकि यहाँ पे मेटास्टेसाइज होता है। तो ये जो है वो मैलिग्नेंट ट्यूमर जब किसी को होता है, तो जब मैलिग्नेंट टाइप का ट्यूमर होता है तो उस वक्त वो काफ़ी फास्ट फैलता है, जबकि बिनाइन ट्यूमर है वो स्लो फैलता है। साइन एंड SYMPTOMS हम देखिए तो सिग्निफिकेंट वेट लॉस होता है पर्सन का, पुअर एपेटाइट, काफ़ी भूख जो है वो काफ़ी कम लगती है। तीसरा पॉइंट हम देखें तो स्वेटिंग, और उसमें भी स्पेशली रात को ज़्यादा पसीना आना, भूख कम होना, वेट लॉस हो जाना, सीवियर पेन। वेट लॉस में भी ऐसा कि जो आप नोटिस कर सके ऐसा सिग्निफिकेंट वेट लॉस हो जाता है अचानक से, न्यूरोलॉजिकल SYMPTOMS देखने को मिलते हैं। उसके अलावा चेंज इन अपीयरेंस, आपका जो अपीयरेंस है वो चेंज हो जाता है, बॉडी वेट वीकनेस काफ़ी लगती है, ब्लड इन वॉमिटिंग, कई बार जब वॉमिट होती है तो उसके अंदर ब्लड भी आता है, क्रोनिक कफ होता है, और स्पेशली लंग कैंसर के अंदर। तो जो लंग कैंसर है उसका एक मेन सिम्टम डेवलप होता है क्रोनिक कफ। फिर जब कोलोन कैंसर होता है तो उसके अंदर बाउल चेंजेस होते हैं। फिर ल्यूकेमिया की जो ब्लड कैंसर हम कहते हैं, lymphoma, lymphatic system related cancer, तो उसके अंदर फीवर भी देखने को मिलते हैं पेशेंट के अंदर। फिर फटीग रहता है, थकान होती है, काफ़ी वीकनेस आ जाती है बॉडी के अंदर। तो ये सब भी दूसरे SYMPTOMS हैं कैंसर के। डायग्नोसिस तो फिजिकल एग्जामिनेशन से पहले तो डायग्नोसिस होता है कि जो साइन एंड SYMPTOMS है उसके बेसिस पे जो है वो डायग्नोसिस हो सकता है। सेकंड, बायोप्सी की जाती है कि जो ट्यूमर है उसकी बायोप्सी भी की जाती है। ब्लड टेस्ट किया जाता है कि जो है कंप्लीट ब्लड काउंट। बायोप्सी की जो, जो बायोप्सी नीडल से कि समझे कि लीवर रिलेटेड डाउट है कि लीवर के रिलेटेड कोई कैंसर हुआ है, वो एरिया में कोई कैंसर सेल डेवलप है, तो वहाँ के हम जो है वो सेल या फिर टिश्यू कलेक्ट करेंगे एग्जामिनेशन के लिए। फिर newer molecular and cellular diagnosis test जैसे कि एक्सरे है, एमआरआई है, सीटी स्कैन वगैरह भी परफॉर्म किए जाते हैं कि पर्सन का एक्सरे निकालो आप, एमआरआई है, सीटी स्कैन किया जाता है टू डायग्नोस द कैंसर। उसके अलावा जो दूसरे इमेजिंग टेस्ट है कि imaging test use in diagnosis the cancer में इंक्लूड द कंप्यूटराइज टोमोग्राफी जिसको सीटी स्कैन हम कहते हैं, फिर जो बोन cancer है ऐसा आपको लगता है तो बोन अच्छे से स्कैन किए जाते हैं। उसके बाद मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग जो हम कहते हैं MRI, positron emission tomography, PET scan, MRI, ये दोनों ऑप्शन है हमारे पास। अल्ट्रासाउंड भी किया जाता है कई बार, X-ray and other options like biopsy. During a biopsy doctor collects a sample of cell for testing in the lab. तो ये सब अलग अलग ऑप्शन है डायग्नोसिस के लिए फॉर द cancer. TREATMENT की हम बात करें तो cancer की जो TREATMENT है कि जिसको हम स्पेशली कहते हैं कीमोथेरापी, कि ये वर्ड आपने कई बार सुना होगा कि cancer कीमोथेरापी जो हम कहते हैं कि ये कीमोथेरापी के अंदर जो मेन जो साइड इफ़ेक्ट जो होती है कि यहाँ पे जो कीमोथेरापी का आप जो पेशेंट देखे तो वहाँ पे एक साइड इफ़ेक्ट डेवलप होती है, दैट इज़ एलोपेसिया जो हम कहते हैं, that is loss of hair. Loss of hair जो भी पेशेंट होता है कीमोथेरापी का उसको स्पेशली आप ये देखें तो चाहे वो मेल हो या फीमेल, लॉस ऑफ हेयर ये साइड इफ़ेक्ट रहती है ये TREATMENT की, कि जिसके अंदर rapidly dividing cells metastasize cancer जैसे कि ल्यूकेमिया एंड लिम्फोमा, कि जैसे हम कहें तो ऐसे कि जो काफ़ी फास्ट ग्रो करते हैं, मैलिग्नेंट टाइम के जो ट्यूमर्स होते हैं तो उस वक्त कीमोथेरापी से फटाफट उनको ट्रीट करना स्टार्ट किया जाता है। फिर रेडियोथेरापी दी जाती है जिसके अंदर iodine 131 specially thyroid cancer के लिए एंड इरिडियम 192 ब्रेस्ट cancer के लिए यूज़ किया जाता है। तो ये दोनों आप अच्छे से याद रखिए कि आयोडीन 131 के लिए आयोडीन 131 थायराइड cancer में यूज़ किया जाता है एंड इरिडियम 192 यूज़ होता है ब्रेस्ट cancer के अंदर। सर्जरी भी ऑप्शन है कि जब मेटास्टेसाइज नहीं है, मतलब कि बिनाइन ट्यूमर है, तो उस वक्त जो है वो सर्जरी करके वो पोर्शन रिमूव करके वो ट्यूमर को रिमूव कर दिया जाता है। बट प्रोस्टेट, ब्रेस्ट और टेस्टिकुलर कैंसर्स वहाँ पे कि जो सर्जरी करके ऑप्शंस हैं। इम्यूनोथेरापी जैसे कि immune system made strong to fight against the cancer, कि जो आपकी इम्यून सिस्टम है उसको अच्छे से स्ट्रॉन्ग किया जाता है कि जिससे जो इम्यून सेल को यूज़ करके भी हम फाइट बैक दे सकते हैं cancer के अंदर। हार्मोनल थेरापी की जो हार्मोन्स के जो लेवल है उनको चेंज करके cancer सेल को किल करना।
फिर जीन थेरेपी का जो ऑप्शन है कि जिसके अंदर रिप्लेसिंग द डिफेक्टिव जीन्स की जो डिफेक्टिव जीन्स के कारण cancer हो रहा है तो वो जीन्स को ही हम चेंज कर दें तो उससे भी TREATMENT होता है। तो ये TREATMENT के हमारे पास अलग अलग ऑप्शंस होते हैं। तो जो cancer कीमोथेरापी की हम जब बात करते हैं तो उसके अंदर स्पेशली जो हम कहें तो एंटी cancer ड्रग्स कि जो cancer की TREATMENT के अंदर उसके इलाज के अंदर यूज़ किए जाते हैं। तो ये एंटी cancer ड्रग्स के अलग अलग यहाँ पे हम देखें तो इटोपोसाइड है, पाल्सीटैक्सल है, मिथोट्रिक्सेट की जो पेशेंट का अच्छे से डायग्नोसिस करने के बाद, डायग्नोसिस के बाद कौन से मेडिसिन उसको देनी, बिकॉज यहाँ पे क्या होता है एक ऑप्शंस कि यहाँ पे कौन से टाइप का ट्यूमर है कि बिनाइन है या फिर मैलिग्नेंट, वो जो है वो डायग्नोसिस करके फाइंड किया जाता है और उसके बेसिस पे आगे जो है वो TREATMENT के जो ऑप्शंस है वो सिलेक्ट किए जाते हैं। और यहाँ पे एक इन्वॉल्वमेंट होता है डीओसी का, मतलब कि drug of choice, drug of choice मतलब कि कौन से टाइप के cancer के लिए कौन सी ड्रग बेस्ट रहेगी उसके बेसिस पे ही ये प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशंस पेशेंट को प्रिस्क्राइब की जाती है कि कि पाल्सीटैक्सल उसको दिया जाए, मिथोट्रिक्सेट है, इटोपोसाइड की TREATMENT चले, तो वो बेस्ड ऑन द डायग्नोसिस कि डायग्नोसिस करके जब आपको पता चले कि कौन से टाइप का cancer है उसके बाद ही ये मेडिकेशंस प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। तो ये सभी मेडिकेशंस रहती है R X only, anti cancer drugs की जो रहती है आर एक्स ओनली। तो ये अच्छे से आपको याद रखना है। Anti cancers also call anti neoplastic drugs की जिनको एंटी नियोप्लास्टिक ड्रग्स भी कहा जाता है। तभी रिजल्ट में जो लेक्चर आया था वो आपने देखा होगा कि जो एंटी cancer ड्रग्स के ऊपर हमने बनाया था, part one lecture already available है, वो आप देख सकते हैं कि जो था स्पेशली एंटी नियोप्लास्टिक ड्रग्स के ऊपर की जो डिटेल फार्माकोलॉजिकल क्लासिफिकेशन था about the anti cancer drug, कि जिसके अंदर जितने भी अलग अलग एंटी cancer ड्रग्स होते हैं सभी के बारे में हमने स्टडी की थी। तो ये लेक्चर भी आप ज़रूर से अटेंड करिए। उसका आगे जाके पार्ट टू भी आपको मिलेगा। तो ये पार्ट टू के अंदर फिर हम डिस्कस करेंगे ड्रग ऑफ चॉइस के बारे में कि कौन से टाइप के cancer में कौन से टाइप की ड्रग्स प्रिस्क्राइब की जाती है, ड्रग ऑफ चॉइस रहती है, वो भी आगे जाके डिस्कस करेंगे। तो ये था special lecture regarding the cancer, उसके TREATMENT के जो ऑप्शंस और वो उसके टाइप्स के बारे में।
तो get our lecture notes and PDF on app PHARMAROCKS in affordable price. Download कर सकते हैं आप PHARMAROCKS. Thank you friends for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस करिए study material, test series, video lecture on app PHARMAROCKS. So good luck and all the best.